रादिकिष्ण दोस्तों और सवभागे के बाद तो ये है कि ठाकुट जीने आपको ये चार बाते दे ही दी है आज आपके पास नाम है लीला है सेवा है धाम है किसी भीक्षन किसी भी समय ये चार चीज़ें आप कर सकते है ये आपका सौभाग्य है हर किसी को ये चार बाते प्राप्त नहीं होती दुनिया में नजर घुमा के देख लो समझ आ जाएगा आपको आप कभी भी नाम ले सकते हो कभी भी लीला श्रवन गायन कर सकते हो जब चाहे तब धाम जा सकते हो और अगर आप सेवा नहीं भी कर रहे हो पर जहां सेवा हो रही है उसके दर्शन कर रहे हो तो आप सेवा में सम्मिलित हो चुके हो मतलब सेवा भी आपके हाथ से हो रही है तो हो गए ना चार बाते परिपूर्ण पर इसी से क्रिपा प्राप्त हो ऐसा नहीं है क्योंकि संतों का और गुरू के वचनों का बालन करना भी उतना ही अवेशक है तो कौन से वचन? तो पहला है वैराग्य, दूसरा है नाम ना बुलने की प्रतिक्या बस इनी दो वचनों का बालन करना है विराग्य हो के मुख से नाम को रटना ही संतों के वचन है संत और गुरु के वचनों का जो पालन करें वही तो शिष्य कहलाता है और जो बात ना माने वो शिष्य हो ही नहीं सकता चाहे कितने भी मंतरधारित दुलसी कंटी धारन कर लो पर वचनों का पालन ही नहीं कर रहे हो, तो कुछ भी नहीं होता, कंटी पहन के मासाहार खाना, संबंद बनाना, नाम ना लेना, इससे कुछ नहीं होता, वचन तो रिदै से लिए जाते हैं, और जहां वचनों का पालन होता है, वही भगवत कृपा संत गुरु कृपा घर बै धाम जाते रहो फिर जैसे आप चल रहे हो वैसे आप पे क्रिपा का वर्शाओं होने लगेगा जो बड़ा दुरलब होगा आपको जो मिला है ये बड़े सोभागे से मिला है इसका सदूपयोग करे और संतों के वचनों का पालन करे नित्य सेवा नित्य नाम और लेला में रह तो अवशक ही निश्चित ही भगवत प्राप्ती तय है लिख लो शुभम भवतू कल्यान मोस्तू